जी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। Noor Boutique में दिखाया जा रहा है जी आपको बैन जो पाइपिंग के साथ ऑल ओवर आता है ना बैन, जैसे ये है जी बैन है और एक के साथ पाइपिंग से हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। पहले भी आपको यूट्यूब पे बनाना सिखाया हुआ है Noor Boutique AND STITCHING, STITCHING हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगेन फिर आपको वो दिखा रहे हैं कि उसका हाला कैसे कटिंग करते हैं, ठीक है। यहाँ से हम पाइपिंग लगाना शुरू करते हैं, यहाँ से घूमते घूमते
अच्छा स्टोर है।
वेलकम बैक जी। कॉल आ गई थी, कॉल के दौरान कॉल मिस किया आपके लिए स्पेशली कि आपको पहले काम समझा दो, उसके बाद कॉल जो है रिसीव करते हैं बाद में। बैन के लिए पाइपिंग करते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से घुमाते घुमाते यहाँ से फिर लाते हुए दूसरी स्लिट्स को ला कर बाहर निकाल देते हैं, ठीक है, और यहाँ पे बंद कर देते हैं। इस तरह बैन ज़रा बड़ा खूबसूरती के साथ बैठा रहता है, थिक आ जाती है इसके अंदर ना, एक ही जैसे में बैन आते हैं। अब इसको क्या करना है, ये फ्यूज़ किया हुआ है, ये सामने फ्यूज़ कर लिया हुआ है, ठीक है। अब इसको हाले के साथ जोड़ भी लिया हुआ है, तीरे जोड़ लिया, ठीक है। आपने इसको पहले ओवरलॉक करना है, फिर इसको बैन लगाना है, ठीक है। ओवरलॉक अगर नहीं है आपके पास ओवरलॉक मशीन नहीं है तो आपने दो या तीन सिलाइयाँ लगानी, कम से कम दो अगर लगा लेंगे तीसरी तो वो भी अच्छा है, वो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा जी। अब क्या करना है कि यहाँ से आपने कपड़ा रखना है इस तरह, ठीक है। उसके बाद ये चीज़ें, फिर ये चीज़ें, कपड़े को खींचना नहीं है, समझ आ रही है, कपड़े को खींचना है। यहाँ से एक सूत्र जो है वो अंदर रखना है, बैंड से कपड़ा एक सूत्र अंदर रखना है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है कि यहाँ से सीधा यूँ, फिर उसके बाद ये रखना है। अब यहाँ से आपने छोड़ना है इतना मार्जिन, यहाँ से रखते हैं बैंड आपने तैयार करना है, ठीक है। ये आपकी चीज़ है, क्योंकि यहाँ पे सिलाई भी तो जानी है ना, कटिंग करेंगे तो यहाँ पे सिलाई लगेगी, इतना इतना दबा तो जाएगा ना कपड़े के अंदर, ठीक है। आपने यहाँ से जो है वो बैंड लगाना है, बैंड लगाएंगे हाफ इंच का, इस तरह गुलाई करेंगे ताकि उसकी नोक जब घूम जाए, ठीक है। ये हमारा इस तरफ जो है वो बैंड होगा तैयार। अब यहाँ से जो शेप जा रही थी यहाँ से डिफरेंट हो गई है, लेकिन यहाँ से हम साथ साथ अटैच करेंगे इसको, ठीक है। इस तरह जो है वो बैंड, बैंड की कटिंग ये होता है लो flat cooler, इसे flat cooler बोलते हैं, ठीक है। यहाँ से स्ट्रेट आपने तीन इंच रखना है, उसके बाद आपने यहाँ से गुलाई करनी है। उसको गुलाई करने का बहुत ही आसान तरीका होता है, लोग इंची टेप से नापते हैं, बाद में बड़ा छोटा हो जाता है, तो इंची टेप यूज़ नहीं। ये देखें जी, इस तरह आपने आराम से इसको जो है वो कटिंग कर लेना है, ठीक है। लकीर के फ़कीर नहीं बनना, लकीर का फ़कीर जो बनता है वो अकल के लिए, नकल के लिए जो है ना वो अकल की भी ज़रूरत होती है। तो ये सीन होता है, इसको आप इस तरह भी उतार सकते हैं, ठीक है। इस तरह भी आप इसको जो है उतार सकते हैं, और लेकिन अगर उस साइड से हुआ तो ठीक है, ये हमारा flat cooler है जी, ठीक है, ये हमारा flat cooler है। कितने इंच का है ये भी आपको दिखा देते हैं। ये इंची टेप रखे, ये घुमा रहे हैं, ये घुमाया, ये घुमाया, ये घुमाया, ये आठ आठ सोलह, साढ़े सोलह का, ठीक है, ये साढ़े सोलह का जो है वो बैन है जी, साढ़े सोलह सत्रह का जो है ना, ठीक, साढ़े सोलह सत्रह। सो वेलकम बैक करते हैं जी, आपको दिखाते हैं स्टिचिंग। स्टिचिंग कैसे करते हैं। स्टिचिंग का पैटर्न बहुत नाइस है। आपने क्या करना चाहिए, सबसे पहले जो एक्स्ट्रा कटिंग की थी कपड़े की, बैन पीछे करके जमाया था उसके साथ क्या किया है, बैन को चिपकाने के बाद जो है हमने पैर पैर का दबा लिया है, साथ साथ अपने हाले के साथ सिलाई लगाई है। और नीचे वाला जो कपड़ा है उसको ज़्यादा खींचना नहीं है, नॉर्मल रखना है। ऊपर वाला जो कपड़ा है वो ढीला रखना है, यानी कि उस ऊपर वाले जो कॉलर का है ना आपका flat cooler, यानी कि जो बैन है उसको आपने खींचना नहीं है। खींचने से ये होगा कि बहुत मुश्किल हो सकती है, बाद में सिलवटें आती हैं, बैन बैठता नहीं है। इसकी जो प्रॉपर जो शेप है ना वो हमारे इंस्टाग्राम की, फेसबुक की आईडी है, उस पर आपको इसकी पिक्चर जो है वो अपलोड मिलेगी। बहुत ही नाइस तरीके से हम स्टिचिंग सिखाते हैं आपको, बहुत ही स्लो मोशन में, मतलब कि जो रियल मोशन के साथ जो काम कर रहे होते हैं वही चीज़ आपसे शेयर करते हैं, ताकि टाइम लग जाए लेकिन काम की प्रॉपर समझ आए आपको ना कि काम कैसे होता है। अब ये है कि बहन, बहन को देखा आपने किस तरह हम जो है वो सिलाई कर रहे हैं। और जहाँ पे अगर आपको लगता है कि ज़्यादा है काम में, वहाँ पे आपने चेक कर लेना है, जैसे अभी हमने चेक किया है, ठीक है। और इसको यहाँ से धागा जो है कटिंग कर लेना है। इसके बाद आप देख रहे हैं जी, चेक कर रहे हैं साथ साथ कि बैन कपड़ा हमारा पीछे से कोई बड़ा टांका या बुच वगैरह मार्जिन में कोई मसला तो नहीं है स्टिचिंग में किसी तरह की। और यहाँ पे रखते हुए हम इसको जो है वो दोबारा स्टिच करेंगे। तो सिलाई लगा के आपको दिखाते हैं, ये देखें यहाँ से हमने इसको दोबारा स्टिच किया, ठीक है। पहले जब भी ऑल ओवर पाइपिंग करती है सबसे पहले साइडें हाला काट के तीरे जोड़ लेते हैं। तीरे जोड़ने के बाद जो है वो आपने बैंड कटिंग करना है। बैंड कटिंग करके बैंड को चिप चिपका लेना है। चिपकाने के बाद जो है आपने एक साथ जो है वो पाइपिंग है इसको करनी है, ठीक है। उसका पैटर्न भी बहुत आसान है, मैं आपको सिखाऊंगा, देखें पूरी वीडियो।
धागे आपने जो है वो साथ साथ कटिंग करने ताकि आपके लिए कोई मुश्किल ना हो, ठीक है। फ्रेंड्स काम जो है ना दिल लगा के सीखें, काम बहुत ज़रूरी चीज़ है, ये हुनर है, हुनर आपकी पूरी लाइफ काम आता रहेगा, ठीक है। और ये जो है आपको रिप्ले दिखा रहे हैं जी कैसे इसको स्टिच किया है, ठीक है, ताकि आपको समझ आ जाए। ये देखिए नाइस तरीके से जो है वो इसको स्टिच किया था। और अगेन जो है एक दफ़ा और सिलाई लगा देंगे ताकि ये पक्का हो जाए। यहाँ से इसका जो कपड़ा है वो ना निकले, जब आप पाइपिंग करें तो इसका जो बैन है वो यहाँ से छिजे ना। आपने ज़्यादा पक्का नहीं करना ताकि अगर खोलना पड़े तो वो ये ना हो कि कपड़ा छिज जाए और बार बार बैन इसको जो है वो कटिंग करेंगे, ठीक है। धागे वगैरह साथ साथ काटने आपने इसको। और अब जो है हम पाइपिंग करेंगे, हाफ बोट जो है वो यूज़ करेंगे। और पाइपिंग हमने पहले बना ली हुई है, अगर आपने बनाना चाहते हैं तो ठीक है, अगर नहीं बनाना चाहते तभी कोई इशू नहीं है, बना लेंगे, ये भी easy है आपके लिए। देखें इस तरह का आप डोरी बना के इसको निकालते हैं, जो मार्केट से आप लाते हैं उससे कई कपड़ा बहुत अच्छा कपड़ा होता है ये। और ये शमोल सिल्क है जिसकी हम पाइपिंग किया करते हैं। और आप देखें कितने नीट तरीके से जो है उसको स्टिच किया जा रहा है। और अब बैंड के साथ साथ इसको घुमाएंगे, ठीक है। एक बैंड का बहुत ही नाइस तरीका होता है एक, अगर आपके पास इजीली काम नहीं हो रहा तो आप उसको जब निशान लगा सकते हैं, जैसे हमने इसको लगाया हुआ है, चाक हल्का हल्का मतलब निशान लगाते हैं किनारे के साथ सिलाई के साथ साथ इसको घुमाएंगे, ठीक है। इस तरह निकलती डोरी, ये डोरी निकलती है। आपने क्या करना है जी, सेम एज it is इसी तरह इसको जो है वो घुमाते रहना और घुमाते साथ ही जो है उसको आपने सुई की नोक को बोलने के बाद इसकी गुलाई पैर उठाना है, जैसे अभी हमने उठाया, देखें आपको समझ आ रही होगी। फिर हम गुलाई घुमाएंगे, फिर सुई रखेंगे तरीके से, ठीक है। पैर बिठाने के बाद फिर हाथ से दो दफ़ा व्हील घुमाएंगे ताकि तेज़ी से व्हील ना चले। और थोड़ी सी जो सिलाई है वो हाथ से ही हम थोड़ी सी सही करेंगे ताकि ये जो काम है हमारा वो नीट तरीके से तैयार हो, ठीक है। अब साथ साथ फिर चलते जाएंगे उसी तरह जिस तरह हमने पहले ट्राई किया था, सेम एज it is उसी तरह जो है उसको स्टिच करते जाएंगे ताकि आपको लगे कि स्टिचिंग का मज़ा ही कुछ और है जी। देखने का मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है वीडियो, अगर आ रहा है तो लाजमी शेयर करें, यूट्यूब चैनल को तो लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आप तक हमारी नई नई अपडेट्स आती रहें। अपडेट्स तो अब आएंगी, आप देखो या ना देखो, अपडेट्स तो आएंगी, ठीक है।
और आप सबका बहुत शुक्रिया, आप हमें टाइम देते हैं जी, हम आपके स्पेशली थोड़ा सा टाइम निकालते हैं आपके लिए, ताकि आपके इल्म में कुछ इजाफ़ा हो सके, आप घर बैठे जो है एक्टिविटीज़ रख सकें, जो आउट ऑफ कंट्री हमारे friends and family viewers customer जो सब जो कोई भी है, आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप हमें टाइम देते हैं, स्पेशली यूट्यूब पे हमारे वीडियो को लाइक करते हैं और शेयर भी करते हैं, इसलिए कि हम आपको और भी अच्छी अच्छी जो है स्टिचिंग के बारे में, कटिंग के बारे में फुल डिटेल के साथ आपसे शेयर करते हैं। सबसे पहले तो हम पिक्चरें अपलोड किया करते थे, लेकिन अब जो है वो आपको हम कटिंग भी सिखा रहे हैं, स्टिचिंग भी बता रहे हैं, साथ साथ एक्टिविटीज़ जो ट्रेडिंग के मुताबिक होती है वो हर चीज़ आपसे जो है वो शेयर करते हैं, ताकि जो शख्स नया काम सीखना चाहता है और जो सीख जिसने सीखा हुआ है, और हर बंदा जो है ना वो अपने हिसाब से अपने तरीक़ाकार से जो है वो काम करता है। हुनर के जो है बहुत सारे रास्ते होते हैं, जैसे एक दरख्त की बहुत सारी शाखें होती हैं, इसी तरह टेलर के काम की भी बहुत सारी शाखें हैं। जैसे कोई बंदा जो है पाइपिंग करता है, वो गुम करता है, कुछ पाइपिंग करते हैं डोरी डाल के पाइपिंग निकालते हैं, कुछ जो होते हैं अपने अंदाज़ के साथ ही जैसे उसको easy लगता है वो उस तरह जो उसको स्टिच करता है। और हर बंदा जो गोल गले की जैसे कटिंग होती है, सबकी गोल गले कटिंग एक जैसी नहीं होती, हर बंदे की गुलाई जो है वो कपड़े की डिफरेंट होती है, जो शेप होती है आर्म होल की, जो स्टिचिंग flat cooler बैंड की जैसे हम आपको पाइपिंग करके दिखा रहे हैं, सेम एज it is इसी तरह होता है कि हर बंदे का जो स्टिचिंग पैटर्न होता है वो बहुत डिफरेंट होता है। और इसमें कटिंग कटिंग सबसे अहमियत चीज़ कटिंग होती है, जो कटिंग होती है वही स्टिचिंग को आगे लेके जाती है। मेन चीज़ कटिंग पे फोकस होता है, लेकिन कटिंग तब आती है जब आपको प्रॉपर स्टिचिंग आती हो। सबसे पहले काम अगर आपने सीखना है तो आपको कटिंग नहीं सीखनी, बल्कि आपको स्टिचिंग आनी चाहिए, क्योंकि स्टिचिंग ही आपको जो सही मायने में जो कटिंग होती है वो आपको कटिंग का तरीका स्टिचिंग से ही पता चलता है कि इसकी जो कटिंग होती है वो किस तरह करनी चाहिए, कितने मार्जिन पे कपड़ा काटना है और कितने मार्जिन पे अपने गले की सिलाई लगानी है। और ये छोटी छोटी चीज़ें जो होती है ना, आपको जो गलतियाँ कटिंग के अंदर से नहीं पता चलती, वो आपको स्टिचिंग के अंदर से पता चलती है। अब हमने क्या किया था जी, बैंड को जो है वो सिलाई लगा ली है, पाइपिंग जो है ऑल ओवर कर ली हुई है। अब इसको जो है ना हम इसी तरह बिठाते रहेंगे जैसे अभी बिठाया हुआ कपड़ा, ताकि ये इसलिए अंदर को तय लगा रहे हैं कि हमने इसको जो है हेमिंग करनी है, इसको सिलाई नहीं लगानी। और ये देखें कि इसको जो है हमने इसकी तय लगाई है।
अब साथ साथ इसे पिन करेंगे ताकि इसकी जो फिनिशिंग है वो नीट आए, ताकि वर्कर जब हेमिंग करे इस पर सलवटें किसी तरह की ना आए। अक्सर जो लोग होते हैं, जो वर्कर्स हैं, वो पाइपिंग कर लेते हैं लेकिन प्रेस नहीं करते। प्रेस करना बहुत ज़रूरी होता है ताकि प्रेस के बिना फिनिशिंग कपड़े की नहीं आती। जो भी आप सिलाई करें, जो भी लेडीज़ कपड़े में काम करें, जैसे बाजू लगाए हैं आपने, पाइपिंग की है, फिनिशिंग की है, लेस लगाई है, उसको साथ साथ प्रेस करना पड़ता है। बाज़ लोग टाइम बचाते हैं लेकिन टाइम ज़रूरी है कि फिनिशिंग, जब आप फिनिशिंग को टाइम देंगे ना तो कस्टमर आपसे टाइम मांगेगा कि हमारा काम करें, हमारा काम करें। और जब आप टाइम नहीं देंगे काम को तो फिनिशिंग नहीं देंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि इतना कोई काम की तरफ आपकी तरफ कोई ध्यान दे। इसलिए जो है ना कि आपको जो फिनिशिंग है वो उसे आगे रखना चाहिए। वक्त जो है जहाँ आपके दस मिनट लगेंगे वहाँ से ज़्यादा पंद्रह बीस मिनट लगेंगे, और अगर आप बारह घंटे काम करें तो बीस मिनट जो है वो एक्स्ट्रा आप अगर एक शर्ट पे देते हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि इतना आपने कोई टाइम वेस्ट किया हो। आप बैंड देखें, ये हमने प्रॉपर जो है रियल इसकी जो स्पीड है वीडियो की वही आपसे शेयर कर रहे हैं। इसमें ना तो हमने स्लो मोशन है और ना हाई स्पीड पे इसको जो है वो आपको वीडियो दिखा रहे हैं। प्रॉपर वीडियो इसकी आप देखेंगे बैंड की शेप जिसे flat cooler बोलते हैं, ये बहुत ही आसान होता है। पहले आप इसको गले पे पाइपिंग करते हैं, फिर बैंड पे कपड़ा उल्टाते हैं। आप ऐसा किया करें कि एक साथ पाइपिंग किया करें, इसमें बैंड भी बड़े नाइस तरीके से बैठते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप जो शमोज सिल्क है ना कपड़ा, उसको जब प्रेस करते हैं तो उसको एहतियात से प्रेस किया करें, इस पर शाइन आती है, जलने में भी बहुत टाइम नहीं लगता इसको। और क्योंकि बहुत सॉफ्ट फैब्रिक होता है ना, ये प्लिस्टर होता है, तो प्लिस्टर जो है आपको पता है थोड़ी सी हीट के साथ प्रॉब्लम कर सकता है, ताकि आपके लिए जो है वो मुश्किल ना हो। ऐसा ना हो कि आप इसको स्टिच करते करते, प्रेस करते करते बाद में जब काम वो कहते हैं हाथ हिला के पूछल जाएगी, तो ये ना हो कि आप जला बैठे हैं। इसको बड़े एहतियात से आपने प्रेस करना है। सेम टाइम जब बंदा नई नए काम सीखता है ना तो वो गलतियाँ होती रहती हैं, तो कोशिश किया करें कि ऐसी जो फिनिशिंग है वो आप नीट तरीके से करें। ये आपने देख लिया, पहले हमने एक साइड से प्रेस किया था, अब दूसरी साइड से इसको जो है प्रेस करके बिठाएंगे ताकि हमारी तसल्ली हो जाए। कि हमारी तसल्ली होगी तो हमें पता चलेगा ना कि ये जो बैंड की शेप है वो बैठी है कि नहीं बैठी।
ये बहुत सारे कस्टमर कहते थे flat cooler बताना सिखाएँ, लगाना से बताएँ, पाइपिंग कैसे करते हैं और इसकी स्टिचिंग कैसे होती है। तो बहुत ही आसान तरीका है ना, देखें इससे आसान तरीका मेरा नहीं ख्याल कि कोई तरीका होगा। अगर बैन लगाने से पहले आपको चाहिए कि शोल्डर जो है ना उसे ओवरलॉक करें। अगर ओवरलॉक मशीन आपके पास नहीं है तो आप तीरे पे दो सिलाइयाँ या कम से कम तीन सिलाइयाँ तो लाजमी लगाएँ ना। और अगर तीन नहीं तो दो सिलाइयाँ आपको शोल्डर पे लगानी चाहिए ताकि जो खद्दर है, ख़ास तौर पर खद्दर आजकल सीज़न सर्दियों का है तो खद्दर के जो धागे वगैरह छिजते हैं वो नहीं छिजते। आप वॉशिंग मशीन में जब कपड़े वॉश करते हैं तो अक्सर जो होता है शोल्डर से कपड़ा फट जाता है। उसकी रीज़न क्या होती है कि आप जो है उसको ओवरलॉक नहीं करवाते, और अगर ओवरलॉक की सहूलत आपके पास नहीं है तो उसको जो है वो आप डबल स्टिच करें ताकि शोल्डर के अंदर से डबल स्टिच हो, उसके धागे ना निकलें। इसको आपने देखा कि पिन अप कैसे करते हैं, इसको पिन अप जो करते हैं ना वो प्रेस के साथ साथ करते हैं ताकि easily तरीके से आपके जो बैन की शेप है ना वो सही आए। अब ये लास्ट स्टेप है। आपने देखा कि हमने ऑल ओवर जो है ना इसको साथ साथ प्रेस कर रहे हैं, बैठा रहे हैं। एक साइड से शुरू किया, दूसरी साइड पे आ गए और पाइपिंग में भी देखें कोई जोड़ नहीं आया। एक पट्टी हो ना अगर शमो से लगी तो वो उसका अर्ज़ होता है बड़ा, तो एक ही पट्टी जो है ना वो बैन पे और सामने स्लिट पे कवर हो जाती है, ठीक है। आपको डबल डबल जो है ना वो लगाने की ज़रूरत नहीं है, कपड़ा जोड़ लगाने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ एक ही पट्टी अगर तीन इंच की पट्टी लें और उसकी लेंथ कम से कम जो है ना forty five inch, forty six, forty seven inch हो ना तो फिर easily आ, आ जाती है। स्लिट लोग हमसे पूछते हैं कि स्लिट जो है वो कहाँ तक बनाना चाहिए। देखें जो स्लिट होता है ना वो कमर की शेप तक होता है। हमने ये पहले भी बताया हुआ है और दोबारा बता रहे हैं आपको। पहले भी जो हमने यूट्यूब पे वीडियो अपलोड की हुई है उसमें हमने बताया हुआ है कि जो स्लिट होता है, चाहे वो छोटी बच्ची है, चाहे वो ग्यारह साल का साइज़ है, चाहे वो आप कह लें कि size medium, small, large, extra large, जितने भी साइज़ होते हैं वो कमर से डेढ़ या दो इंच तक जो है वो नीचे होता है। अगर छोटी बच्ची भी है तो उसका स्लिट भी देखिए ना, आप आइडिया लगाएं कि कमर से एक या दो इंच जो है वो नीचे जाएगा। ज़्यादा नीचे जाएगा तो बैड लगेगा और ज़्यादा ऊपर होगा तब भी बैड लगते हैं। तो कमर से जो होता है ना वो एक से डेढ़ इंच के दरमियान जो होता है ना वो स्लिट तैयार किया जाता है। कमर होती है जी हमारी जो साइड सिलाई होती है चेस्ट से लेके कमर साढ़े छः का निशान होता है, साढ़े छः इंच का, उस वहाँ से आपने एक इंच और रखते हैं, यानी कि आपने आर्म होल से लेके आप आर्म होल से लेके चेस्ट के और कमर के डेढ़ इंच नीचे से आपने जो है वो निशान लगाना है, यानी कि आपका बन जाता है साढ़े आठ इंच के करीब जो है ना वो स्लिट तैयार होता है, ठीक है।
टोटल जो तो तीरे से लेके शोल्डर से लेके जो हम स्टिच करते हैं स्लिट अपना, वो करते हैं जी। हाला भी उसी में ऐड होता है, वो करते हैं साढ़े सोलह या सत्रह इंच से बड़ा जो है वो आपने स्लिट नहीं रखना। हाँ अगर कस्टमर आपसे कहता है तो उसकी मर्ज़ी, चाहे वो बीस इंच रखवाए, चाहे वो पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह जितना भी कहे, उस हिसाब से आपने जो है वो अपना स्लिट जो है वो तैयार करना है। इसकी फिनिशिंग देखेंगे सबसे नीट जो है वो एक जैसी होती है और प्रेस साथ साथ करते जाना ये लास्ट स्टेप है। उसके बाद आप देखिएगा इसकी लुक कैसे आती है। जो भी लुक होगी वो आपको हमारे इंस्टाग्राम की पेज the Noor Tailor की आईडी पे जो है वो मिलेगी और बहुत ही आसान तरीके से हमने आपको ये वीडियो है मुकम्मल तरीके से बता दी है। पहले भी हमने आपको वेलवेट के सूट जो है उसके बताए हुए हैं और जितने भी मैक्सी कैसे तैयार करते हैं, ट्राउज़र कैसे कटिंग करते हैं, शर्ट कैसे कटिंग करते हैं, ये सारी प्रॉपर वीडियो हमने जो है आपसे स्टिच की, कटिंग की, शेयर की हुई है पहले भी। आप हमारी पुरानी वीडियो देखें और नई अपडेट की आपको नए तरीके से भी सिखाएंगे और जिसमें बहुत सारे कॉटन, खद्दर, कैमरिक, शिफॉन, सिल्क की जो कमीज़ें होती हैं, ये भी आपको कटिंग करना सिखाएंगे कि इनका आसान तरीका क्या होता है कि आप जो है इसे कैसे जो है स्टिच कर सकते हैं और कटिंग कर सकते हैं। अंदर की तरफ से आपने फिनिशिंग देखें कितने नीट तरीके से हमने इसको रखा हुआ है बैंड को। और जब इसको हेमिंग करेंगे तो आपने पहले हेमिंग कर लेनी है, बाद में इसका जो है वो स्लिट बंद करना है ताकि आपके लिए जो है ना वो आसानी हो जाए। इसकी पाइपिंग जो आपने देखी है अंदर से अंदर की तरफ टर्न कर देंगे ताकि इसके जो है वो धागे ना निकलें, ठीक है। बहुत ही नीट तरीके से जो होता है वो हम आपको स्टिच करना बता रहे हैं। हमारा चैनल यूट्यूब का जो है वो Noor Boutique AND STITCHING है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, इसको शेयर भी करें ताकि जो चीज़ हमने आपको सिखाई है किसी न किसी तरह उस शख्स तक पहुंचे जिसको इसकी ज़रूरत है जी, ताकि वो भी देखे और अपने घर बैठे जो है वो काम सीख सके। छोटी छोटी बातें होती हैं जो इंसान गलती करता है, लेकिन वो जब वीडियो देखता है या कुछ चीज़ें सुनता है तो उसको जो है वो लाजमी समझ आती है कि ये चीज़ मुझे इस तरह करनी चाहिए। तो ये तो एक लेडीज़ काम है ही ऐसा कि इसमें जितना भी हुनर सीख लिया जाए बहुत कम होता है। आप देखते हैं कि सिर्फ हम जो बंदा सिलाई लगाना जानता है वही कारीगर होता है, लेकिन डिज़ाइनिंग जो होती है हर साल हर महीने एक नया पैटर्न लेके आती है और जो कि मास्टर ख़ुद इसको डिज़ाइन करता है या कस्टमर्स गाइड करता है या मास्टर अपने वर्कर को गाइड करता है, इसी तरह होता है। और जो भी डिज़ाइनिंग आती है वो हम आपसे शेयर करते रहते हैं। ये हमारा flat cooler हो गया रेडी। सो अब हमें दे इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।